इंडी गठबंधन से मुख्यमंत्री Nitish Kumar की नाराजगी और Lalan Singh को JDU के अध्यक्ष पद से हटाने के कयासों के बीच खुद मुख्यमंत्री Nitish Kumar ने स्पष्ट कहा कि BJP के लोग अंड बंड बोलते रहते हैं, इसमें कोई सच्चाई नहीं है। Nitish Kumar के इस बयान पर BJP ने कहा है कि Nitish Kumar हमेशा से यही बोलते रहे हैं कि उन्हें कोई लालसा नहीं है। Nitish Kumar बोलते कुछ हैं और उनके मन में कुछ और ही होता है। Bihar BJP के प्रदेश अध्यक्ष Samrat Chaudhary ने इंडी गठबंधन से Nitish Kumar की नाराजगी पर कहा, जो व्यक्ति 18 साल से मुख्यमंत्री हो, पहले 6 साल भाजपा की कृपा से रेल मंत्री रहा हो, अब वह कह रहे हैं कि हमारी कोई लालसा नहीं है। Nitish Kumar पहले भी इसी तरह से बोलते थे कि उनकी कोई लालसा नहीं है। Nitish Kumar ने कहा था कि राबड़ी देवी मुख्यमंत्री हो गईं तो इस पद पर जाने की उनकी कोई इच्छा नहीं है। Samrat Choudhary ने तंज करते हुए कहा कि इच्छा तो उनकी नहीं रहती है, ये सब लोग जानते हैं। Nitish Kumar BJP की कृपा से मुख्यमंत्री बने, यह देश की जनता जानती है। वहीं पूर्व प्रधानमंत्री Atal Bihari Vajpayee की जयंती पर Samrat Choudhary ने कहा कि पूर्व प्रधानमंत्री Atal Bihari Vajpayee के दिल में बिहार था और नाम में ही बिहारी था। इससे बड़ा बिहार प्रेम का प्रतीक नहीं हो सकता। बिहार को अगर किसी प्रधानमंत्री ने स्पेशल पैकेज दिया तो उनका नाम Atal Bihari Vajpayee था। भारत देश के निर्माण और उसे सुशासन की ओर ले जाने वाले सिर्फ और सिर्फ प्रधानमंत्री Atal Bihari Vajpayee थे।
काम किया, पोखरण का विस्फोट करके दुनिया में अपनी धमक देने का काम किया।
सर आ, ये JDU में टूट हो रही है नीतीश जी से।
नहीं नहीं, देखिए, Janata Dal United हो या राष्ट्रीय जनता दल हो, दोनों मिलकर रहे, दोनों को 2024 के चुनाव में हराना है।
नीतीश जी कह रहे हैं कोई नाराजगी नहीं है, हम नाराज नहीं है।
नहीं नहीं, नाराजगी हमको नहीं नहीं, हमको उससे क्या लेना देना, नाराजगी रहे ना रहे, Bharatiya Janata Party का सपना है पूरे महागठबंधन को चुनाव में हराना।
नीतीश जी ने एक बात बोला है आज कि अटल जी ने ही उन्हें मुख्यमंत्री बनाया था, लेकिन अब अटल जी याद आ रहे हैं।
नहीं नहीं नहीं, अटल जी, अटल जी भाजपा के नेता थे और भाजपा ने नीतीश बाबू को मुख्यमंत्री बनाया था।
अगर आपको हमारा वीडियो पसंद आया हो तो इसे लाइक करें, सब्सक्राइब करें और साथ ही बेल आइकन दबाना ना भूलें।